नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे कि आगे के बाजार के क्या आउटलुक दिख रहे हैं। जैसा कि हमने देखा कि आज बाजार में एक सेवियर सेलिंग दिखी और आज ही नहीं पिछले कुछ दिनों से बाजार सेल ऑन राइज में दिख रहा है। जो भी हमारे प्रीमियम फॉलोअर हैं, प्रीमियम मेंबर हैं, उनको पता है कि अर्ली मॉर्निंग में ही हमने हमारे मैसेजेस आप सभी लोगों को भेजे कि ओवरऑल जो स्ट्रेंथ है वो मिसिंग लग रहा है। बहुत सारे लोगों का आज पोर्टफोलियो है उसका काफी बुरा हाल रहा होगा। तो इस समय आगे के टेक्निकल ट्रेंड क्या है, क्या मेरे व्यूज आगे बाजार को लेकर के है, क्या इस डाउन ट्रेंड में एवरेज आउट करना चाहिए, क्योंकि पोर्टफोलियो के भी बुरे हाल हुए हैं। तो आगे क्या यहां से रैली बड़ी दिखने वाली है या ट्रेंड मिसिंग है, इन सभी पॉइंट्स को समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम जो कि बिल्कुल फ्री है उसको ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। सबसे पहले मैं चाहूंगा कि इस समय आप बाजार के स्ट्रेंथ को देखें कि आखिर बाजार का क्या स्ट्रेंथ दिख रहा है। तो कलेक्टिवली यहां देखेंगे कि बैंकिंग में बस आईसीआईसीआई बैंक थोड़ा बहुत बेटर दिख रहा है, बाकी पूरी बैंकिंग सेक्टर में वही हाल है। आईटी में कुछ ऐसा ही हाल दिख रहा है, रिलायंस देखेंगे तो ऐसा ही है। ऑटो सेवियर सेलिंग में है, ऑटो ने अपने मेजर सपोर्ट जोन को ब्रेकडाउन करा है। इसके अलावा इंडस्ट्री, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स, यूटिलिटी, जो पेंट वगैरह सभी स्टॉक देखेंगे तो लगभग लगभग कलेक्टिवली सेल ऑफ दिख रही है। जो नंबर्स वाले स्टॉक हैं वही सस्टेन कर रहे हैं, बाकी जो भी आ, काफी ट्रेंडिंग स्टॉक रहे थे जिनका नंबर मिस हो रहा था सभी स्टॉक में ठीक ठाक सेलिंग देखने को मिली है। अब यहां अगर आप मेरे चार्ट को शायद आप देख पा रहे होंगे तो सबसे पहले Nifty के ट्रेंड को देखें। Nifty डेली टाइम फ्रेम पे हमने क्या कहा कि सेल ऑन राइज का बाजार दिख रहा है, जो मेजर सपोर्ट था वो भी ब्रेकडाउन करा और यहां से प्रोबेबिलिटी जो नेक्स्ट सपोर्ट का है वो लगभग 24,333 और 24,000 के आसपास का ये जोन जो दिख रहा है, इस जोन से नेक्स्ट डिमांड बनते दिख सकता है, या फिर मिनिमम ऊपर के तरफ 24,800 के आसपास के लेवल को ब्रेकआउट करने दें। इस समय जो बाजार दिख रहा है, पहले बाजार क्या था, पहले बाजार higher high higher low higher high higher low था, लेकिन इस समय का बाजार क्या है, लो हाई लो हाई। तो ये जो ट्रेंड है ये लोअर लो लोअर हाई है। तो Nifty के ट्रेंड वीक हैं, 24,000 जैसे लेवल्स भी दिख सकता है। अगर मैं आपको bank Nifty दिखाऊं कि आखिर bank Nifty के क्या लेवल्स दिख रहे हैं, यहां देखेंगे bank Nifty तो bank nifty में एक हायर ट्रेंड तो दिखा था, लेकिन अभी भी लो हाई लो इस प्रकार से लोअर लो लोअर हाई के ट्रेंड ही दिख रहे हैं। सबसे तो आप अगर Nifty स्मॉल कैप 100 को देखें तो इसने अपने मेजर सपोर्ट के आसपास के लेवल को ब्रेक डाउन करा और ये कारण है जो आपके पोर्टफोलियो में सेवियर सेलिंग रहा होगा। पिछले तीन दिन की अगर डाउन ट्रेंड देखें तो अच्छी खासी डाउन ट्रेंड दिखी है, लगभग लगभग छह सात परसेंट। और Nifty स्मॉल कैप पहले भी हमने कहा था लगभग लगभग ये 1700 तक के लेवल्स 17,000 तक के लेवल्स दिख सकते हैं, जो यहां से भी सिक्स सेवन परसेंट का डाउन ट्रेंड दिख रहा है। पोर्टफोलियो के वही स्टॉक को एवरेज आउट करें जिसके अर्निंग्स बेटर हैं। अगर अर्निंग बेटर नहीं आ रहा है तो बिल्कुल एवरेज आउट करने से बचेंगे बचेंगे क्योंकि लंबे समय के कंसोलिडेट के लिए आप जा सकते हैं। मैंने पहले भी कहा कि कुछ ऐसे स्टॉक हैं जिसके प्राइस जो पीछे तीन महीना पहले चल रहा था वो प्राइस आने में दस साल लग सकता है। तो अर्निंग्स को देखें, ब्लाइंडली फॉलो किसी को भी नहीं करें, ना ही बाइंग करें, और जो अर्निंग्स ड्रिवन स्टॉक है उसमें ही चाहें तो एवरेज आउट या फ्रेश बाइंग करेंगे। अभी भी आउटलुक निगेटिव ही है, तो हायर हाई हायर लो दिख रहा है, तो इस समय एवरेज आउट या फ्रेश बाइंग में थोड़ा बचेंगे और थोड़े बॉटम आउट होने का वेट करें। Thank you.